दोस्तों, kapil sharma show की दिन प्रतिदिन गिरती trp और रेटिंग से kapil sharma और मेकर्स के होश उड़े हुए हैं। kapil sharma का नया सीजन लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। अगर आलम यही रहा तो कपिल के लिए मुश्किलें और भी बढ़ सकती हैं। जिन चेहरों को kapil sharma के नए सीजन में शामिल किया गया है, उनमें से सिर्फ सिद्धार्थ ही लोगों को कुछ हद तक हंसाने में कामयाब हुए हैं। kapil sharma show की पॉपुलैरिटी इतनी गिर गई है कि आज बड़े-बड़े actor, producer kapil sharma show की जगह अन्य प्लेटफॉर्म पर अपनी मूवी के प्रमोशन के लिए पहुंच रहे हैं। जहां kapil sharma show पहले बड़े एक्टरों और बड़े प्रोडक्शन हाउसेस की पहली पसंद हुआ करता था, वहीं अब शो की पॉपुलैरिटी में आई कमी को देखते हुए बड़े-बड़े एक्टरों और कलाकारों ने शो से किनारा कर दिया है, जिसका उदाहरण हाल ही में रिलीज हुई तीन बड़ी मूवी से लगाया जा सकता है। रणबीर और आलिया की ब्रह्मास्त्र 9 सितंबर को भारत में रिलीज हुई, वहीं 10 सितंबर को kapil sharma show के नए सीजन की भी शुरुआत हुई, पर रणबीर और आलिया ने kapil sharma show में अपनी मूवी का प्रमोशन करना जरूरी नहीं समझा। vikram vedha Hritik roshan की अपकमिंग और हाईली अवेटेड मूवी, जिसके प्रमोशन के लिए hritik roshan ने भी kapil sharma show में खुद शिरकत करना जरूरी नहीं समझा। हालांकि vikram vedha के अन्य कलाकार kapil sharma के शो में जरूर आए, पर ऋतिक का ना आना ये बताता है कि अब कपिल का शो उतना भी जरूरी नहीं रह गया कि मुख्य कलाकार का आना जरूरी हो। वहीं मणिरत्नम की एपिक मूवी पोन्नियिन सेल्वन, जिसमें ऐश्वर्या राय बतौर अभिनेत्री दिखाई देंगी, ने भी kapil sharma show में व्यक्तिगत उपस्थिति नहीं दर्शाई। kapil sharma show जो फिल्मों की प्रमोशन का सबसे बड़ा मंच हुआ करता था, जिसके लिए बड़े-बड़े एक्टर अन्य प्रोग्रामों और इवेंट्स को कैंसिल कर दिया करते थे, आज क्या हो गया है कि कपिल के शो में अपनी फिल्म के किसी भी किरदार को भेजकर बस फॉर्मेलिटी पूरी कर दी जाती है। kapil sharma और मेकर्स को इस गिरती हुई लोकप्रियता को जल्द ही सुधारना होगा। शो में ज़रूरत है krushna, सुनील, सुदेश जैसे कलाकारों की, नहीं तो वो दिन दूर नहीं जब kapil sharma show भी अन्य कॉमेडी शोज की तरह बंद हो जाएगा। आपकी क्या राय है इस वीडियो पर लिखना ना भूलें और इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और देखते रहिए the kapil sharma gossip.